हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel All Ideas Notification channel में। आज हम बात करेंगे केवीएस केंद्रीय विद्यालय संगठन की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। ये जो वैकेंसी है ये आपकी वेरियस पोस्ट पर निकाली गई है, टीचिंग और नॉन टीचिंग, और फीमेल मेल फीमेल दोनों के लिए यहाँ पे एलिजिबल है, दोनों कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट आप देख रहे हैं TGT, PGT, PRT, steno, JAA, LDC, UDC, AEN post के लिए वैकेंसी है। टोटल पोस्ट की बात करें तो तेरह हज़ार चार सौ चार पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अभी जो ये नोटिस जारी हुआ है ये आपका शॉर्ट नोटिस जारी हुआ है, जो कि आपके इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में देखने को नहीं मिलेगा। ये आपका जो जारी हुआ है नोटिस ये आपका एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जारी हुआ है। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन जारी होता है आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो इसके शॉर्ट नोटिस को देखेंगे, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है, क्या salary सब रहेगी, वो सब हम चेक करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि वीडियो के जितने भी नोटिफिकेशन होंगे वो सबसे पहले आप तक पहुंच सकेंगे। तो चलिए देखते हैं इसके शॉर्ट नोटिस को। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं इसके ऑफिशियल वेब नोटिफिकेशन में, जिसमें आप देख रहे हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन advertising number sixteen slash two thousand twenty two, direct recruitment for the post of primary teacher. यहाँ जो प्राइमरी टीचर के लिए डायरेक्ट भर्ती है केंद्रीय विद्यालय संगठन में। और यहाँ पे आपको रीजनल सेंटर दिया गया है। अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, उसमें आपका सिलेक्शन होता है तो आपकी जो पोस्टिंग रहेगी वो आपका यहाँ पे क्लियर किया गया है। आगरा, अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, ये सभी आपका जो है रीजनल ऑफिस यहाँ पे रहेगा। प्राइमरी टीचर के लिए आप जो है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot K V Sangathan dot N I C dot in पर भी जाके इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर जाके आप विज़िट कर सकते हैं। और यहाँ पे ही आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है। एग्ज़ाम जो आपका होगा वो आपका सीबीटी बेस होगा, मतलब computer based test. Important notice जो आपका यहाँ पे दिया गया है, BEd candidate can apply and go through the selection process. BEd जो है यहाँ पे आपका रिक्वायर रहेगा, अगर आप बीएड किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इसकी प्राइमरी टीचर की पोस्ट की बात करें तो you are candidate के लिए पच्चीस सौ निन्यानवे, ओबीसी के लिए सत्रह सौ इकतीस पोस्ट, एससी के लिए नौ सौ बासठ, एसटी के लिए चार सौ इक्यासी, ईडब्ल्यूएस के लिए छः सौ इकतालीस। टोटल पोस्ट की बात करें तो छः हज़ार चार सौ चौदह पोस्ट के लिए वैकेंसी है, जिसमें ओ एच के लिए ninety seven and B H के लिए नाइन्टी सिक्स पोस्ट है। यहाँ पे जो आप आवेदन करेंगे, यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन होगा। पाँच बारह दो हज़ार पाँच दिसंबर दो हज़ार बारह से आवेदन कर सकते हैं। छब्बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक आपका लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने का।
यहाँ पे आपको क्लियर किया गया है the number of vacancy advertise is tentative and may vary. मतलब यहाँ पे जो आपका टेंटेटिव दिया है पोस्ट यहाँ पे घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है। आपको यहाँ पे रिजर्वेशन भी मिलेगा S C, S T, O B C, P H E W S category के कैंडिडेट के लिए गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग। अपर एज में आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी मिल जाता है। और यहाँ पे ये भी दिया गया है कि once the candidate appear in written examination fees paid by the applicant will not be refund. अगर आप एग्ज़ाम में बैठते हैं रिटन एग्ज़ाम में तो आप जो फॉर्म अप्लाई करते समय फ़ी पेमेंट किए हैं वो आपको रिफंडेबल नहीं होगा। केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से जो दूसरा नोटिफिकेशन जारी हुआ है, सेकेंड नोटिफिकेशन, वो आप देख रहे हैं यहाँ पे एडवर्टाइजिंग नंबर 15/2022 दिया गया है। Direct recruitment for the post of assistant commissioner, principal, vice principal, PGT, TGT, librarian and non teaching post in Kendriya Vidyalaya Sangathan. ये जो आपका दिया गया है assistant commissioner, principal, vice principal, PGT, TGT post के लिए है, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए। यहाँ पे जो रीजनल सेंटर रहेगा वो भी क्लियर किया गया, आप चेक कर सकते हैं। बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, देहरादून, दिल्ली, ये सभी आपका रीजनल सेंटर रहेगा। और यहाँ पे जो आप आवेदन कर सकते हैं KVS invite application from Indian citizen, Indian citizen से है तो जो भी कैंडिडेट इंडियन सिटीजन से है वो यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पोस्ट भी दिया गया है PGT, TGT, librarian, PRT, music teacher, finance officer, assistant engineer, assistant section officer, ये सभी आपको यहाँ पे पोस्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ जो आप आवेदन करेंगे वो ऑनलाइन आवेदन करेंगे इसके ऑफिशियल वेबसाइट www.kvsangathan.nic.in पे जाके। अब हम पोस्ट की बात करें कि किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है और किस कैटेगरी के लिए कितना पोस्ट यहाँ पे खाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे असिस्टेंट कमिश्नर की, तो यूआर कैंडिडेट के लिए 28 है, ओबीसी के लिए 14, एससी के लिए 7, एसटी के लिए 3। टोटल पोस्ट की बात करें तो 52 पोस्ट के लिए वैकेंसी है असिस्टेंट कमिश्नर में। प्रिंसिपल की बात करें तो इसमें यूआर कैंडिडेट के लिए 123 पोस्ट पे वैकेंसी है, ओबीसी के लिए 64, एससी के लिए 35, एसटी के लिए 17, टोटल 239 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा कि कितने पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी और किस कैटेगरी के लिए कितनी यहाँ पे वैकेंसी खाली है। अब हम पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की PGT की बात करें तो यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज आपको पोस्ट देखने को मिल जाएगा। अगर हिंदी के लिए अप्लाई करते हैं तो यूआर के लिए 72, ओबीसी के लिए 46, एससी के लिए 25, एसटी के लिए 12, ईडब्ल्यूएस के लिए 17। टोटल पोस्ट की बात करें तो हिंदी में 172 पोस्ट के लिए वैकेंसी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं O H, V H, H H candidate के लिए भी यहाँ पे पोस्ट दिया गया है। तो टोटल पोस्ट जो रहेगी PGT पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की 1409 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ पे आपको इंक्लूडेड बैकलॉग वैकेंसी भी देखने को मिलेगा।
तो यहाँ पे पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन को फुलफिल करते हैं तो आप आवेदन यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है ऑनलाइन आवेदन होगा पाँच बारह दो हज़ार बाईस से छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस तक आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो है आपका शॉर्ट नोटिस एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जारी हुआ है। जैसे ही आपका ये पूरा डिटेल्स इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी होता है आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन को फुलफिल करते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह का वीडियो का अपडेट आपको हमेशा मिलते रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।